तो फ्रेंस आज हम बनाने वाले हैं आलू का ऐसा नास्ता जो की बहुती कम तेल में बनके तेयार होगा और खाने में बहुती तेस्टी लगेगा और यह सिब 2-3 मीड में बनके तेयार होता है तो शरी शुरू करते हैं इसे बनाना सबसे पहले मैंने यहां पर उबले हुए दो आलू लिये हैं इन्हें हम अच्छे से मेश कर लेंगे आप चाहो तो यहां पर ग्रेट भी कर सकते हो बस हमें इतना ध्यान रखना है कि मेश करते समय आलू के अंदर के गुटली नहीं रहनी चाहिए तो फ्रेंज इस नास्तों का आप एक बार बनाओगे तो मार्केट की कचोरी समसा सब खाना भूल जाओगे आलू को हमने अच्छी तरह से मेश कर लिया हैं चलिए इसके अंदर कुछ मसाले डालते हैं और मसाले वो है जो कि अपने सारे कड़ में ही मील जाएंगे सबसे पहले हमें डालाएं सौत अलमक आदा चमाश हम डालें आप लाल मिस्ट पाूडर आदा चमा चाट मसाला डालेंगे और आदा ही चमा चमा चमिया पे कच्छा जिर्ड़ डालेंगे और चुटके पर हिंग डाल देंगे इस नास्ते में आप हिंग कायू जोर से करें और आदा चमा चमा चमिया पे कुटूवी काले मिश्ट डालेंगे अब नास्ते में अच्छा फ्लेवर लाने के लिए हम याँ कसूरी मेथि डालेंगे, इसे हम हाथों से क्रश कर लेंगे अगर आप यहां पर हरे दिनियाह का भी यूज कर सकते हो सबी मसालों को हम आलू में अच्छे से मिला लेंगे तो फ्रेंड्स यहां पर मैं आपको याद दिला दूगी अगर आपको मेरे सिपी जरा से भी पसंद आती हो तो मेरे चैनल को सुस्काब जुरूर करें अब हमारे नाश्टे में बाइंडिंग लाने के लिए हम यहां पर दो छुटे चम चावल काटा डालेंगे आटे को हम आलू में अच्छ से मिला लेंगे तो फ्रेंड्स यहां पर हमें बीना पानी डाले हो इसका एक डो बना के तियार करना है अगर आपके पास चावल काटा नहीं तो यहां पर आप गिहूं के आटे का भी युज कर सकते हो और इस नास्ति का आपको भी भ dhb si 007MA के च्छोटी मोटी बुक में यहां पिड शूब शाम के नास्ते में और इसे आप बना के बच्चों के टिपिन में भी दे सकते हैете चलिए शुरू करते हैं इसका नास्ता बनाना हाथों में तोड़ा साम तेल लगा लेंगे और निम्बू जितना डो हम हाथ में लेंगे और इसका गोल बनाया कर हम हलकी आतों से इसे प्रेस कर देंगे तो फ्रिंस यहाँ पर आप देश सकते हैं अगर आप बोस बनाना चाते हो या फिर सिलेंडर से बनाना चाते हो तो आप यहाँ पर वह भी बना सकते हो और अगर आप यह नास्ता बच्चों के टिपिन में देना चाते हो तो इस तरह से आप बना कर रात को ही रख दे और उने सुबर फ्राइ करके टिपिन में दे सकते है येकिन मानिए आपको उनका ठीपिन खाले ही मिलेगा चेली अपर इनको घरते हैं फ्राई तो आज हम इस नास्तो को डी फ्राई ने शेलो फ्राई करने वाले हैं इसके लिए मैंने आप एक बड़े चमत तेल को गरम किया हैं अगर आप ओईली खाना पसंद करते हो तो इस नास्तो को डी फ्राई भी कर सकते हो और हम इस नास्तो को जब तक नहीं पलताएंगे जब तक ये एक साइड से अच्छे से सीख नहीं जाता तो फ्रेंज हम यहां पे गेस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इन्हें उलर्टे फ्लर्टे वे अच्छे सी क्रिस्पी होने देंगे ये बनके तियार इन्हें हमें प्लेट में निकाल कर इसी तरह से वाकी का सारा नास्ता बना के हम तयार कर लेंगे तो अभी बारिश का मसर शुरू हो चुका है और हमेशा आपकी तरह आप पकोड़े खाके बोर हो चुके है तो इस तरह से ये नास्ता आप जरूर से बनाना, आपको बहुत ही पसंद आएगा ये नास्ता खाने में, तो बातों ही बातों में हमारा सारा नास्ता बन के तैयर हो चुका है, आप इस चटनी को टमाटर सोस के साथ खाए या पी हरी चटनी के साथ खाए, और ये नास्ता अब देज्ब से पाज़ेक आप न मौने से और तदके नास्ता बनाना उटार नियुक्त sevent को आपको आज की मेरी रेशिपी पसंद after का शरूत को मेरी चैनल को लाइक करें शेयर कर और स्सक्राइब करना ना बुले मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ हैं क्यों फॉर वाचिंग